गुड morning, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। अभी सुबह का टाइम है, सुबह के बज रहे हैं दस। खाना पीना मेरा बन गया है और मैं आप लोगों को यहाँ पर ये दिखा रही थी कि इस मतलब इस वाले घर में ना सच में मतलब हमेशा ही नुकसान हो रहा है मेरा, बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। ये जो मैट्रेस आप देख रहे हैं, ये पूरा गीला था, इतना भयानक गीला था। जब हमने इसको खड़ा करी ना, मैंने यहाँ पर ऐसे खड़ा करके रख दी, टिका करके, ताकि इसका जितना पानी है ना और जितना भरा होगा तो वो निकल जाए। तो दो दिनों से इतनी ज़्यादा बारिश हो रही कि इसमें ना इतना ज़्यादा पानी भर गया था, बहुत ज़्यादा। तो इस वजह से ना देखिए यहाँ से यहाँ पर करना पड़ा पलंग को, क्योंकि यहाँ बिल्कुल भी पानी नहीं आता है। तो इस वजह से यहाँ रख दिया। इतना नुकसान हो रहा ना, बहुत ज़्यादा, बहुत परेशान हूँ मैं। पता नहीं यहाँ से ऊपर से ना ये जो रहती है ना, आपको दिखा, यहाँ से जो है ना बहुत छार ये खुली रहती है सीट, यहाँ से बहुत छार आकर ना और बस ये नीचे आती हैं। तो इसीलिए ये पलंग को यहाँ पर था तो मैंने वहाँ कर दिया है और वहाँ का पर्दा निकाल कर दूसरा लगा लिया है, वहाँ का वहाँ पे लगा दिया न्यू किचन में। और कम से कम ये है कि इतना सूख गया है, लेकिन ये भी ऐसे ही सूख रहा है क्योंकि दो दिनों से अब धूप तो निकल ही नहीं रही है। कितना महंगा मेरा मैट्रेस था ये, बहुत ही महंगा। सच में वही डर लग रहा है कि ये ख़राब ना हो जाए और धूप कहीं से नहीं निकल रही है क्योंकि सूखने डाल देती। तो सारी चीज़ें मैंने इस तरफ कर दी, सिर्फ उस तरफ वो रख दिया है। और पता नहीं कैसी वो सीत आ रही है, कहाँ से आ रही है। और वहाँ पर भी, वहाँ से तो उससे ज़्यादा यहाँ पानी आता है, बहुत तेज़ पानी आता है नीचे, बहुत ज़्यादा। तो मैट्रेस का पानी देखो अभी तक यहाँ भरा है, इतना सारा पानी निकला है किधर और इधर भी भरा है। कलर छोड़ा है थोड़ा सा ये कलर, इसलिए वो जो आ, ये जो लगा है ना, इसका कलर ही, इस कपड़े का कलर ना छोड़ता है बहुत ज़्यादा, ब्राउन ब्राउन कलर का, खाड़ी टाइप का जो कपड़ा है ना, इसका कलर छोड़ दिया। बहुत ज़्यादा पानी निकला तो मेरा मैट्रेस जो है ना बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया। अब इसको बस धूप निकल जाए फिर सुखाऊंगी। ऐसे ही यहाँ पर है, यहाँ का हाल भी है। यहाँ का हाल ये है कि ये इधर आता है पानी, यहाँ से सिर्फ यहाँ इतनी जगह पे बस आता है, इसलिए मैंने इसको इतना फोल्ड कर दी। और सारे कपड़े यहाँ पर डले हैं अभी, ये सारे गंदे ही पड़े हैं क्योंकि दो दिनों से धूप नहीं निकल रही ना, तो सब उतार उतार के मैंने यहाँ गीले नहीं करे, इसलिए सब यहाँ पर रख दिए हैं उतार उतार के।
बस यहाँ बाकी ठीक है, सिर्फ इसमें वही बस हो रहा है। तो इसीलिए ना बहुत मुश्किल होता है कि बरसात ना हम लोग यहाँ पर काट लें, लेकिन फिर भी कैसे करके हम लोग करते थे। पहले पन्नी लगी हुई थी, अब पन्नी मैंने निकाल दी है। वो भी इसलिए निकाल दी कि चलो आ, उस वाले रूम में अब मतलब हो गया रहा इस वजह से। और देखिए अभी भी बारिश जो है ना वो स्टार्ट हो गई है शुरू होना। तीन दिन से लगातार, चार दिन से हो रही है, क्योंकि पता नहीं ऐसा लग रहा है जैसे बारिश ही लग गई है। पेड़ पौधे लेकिन अच्छे लग रहे हैं, धुल जाते हैं बढ़िया पानी में, इतने साफ़ सुथरे। ये वाला देखो कितना ज़्यादा और ग्रो होता जा रहा, होता जा रहा है। और ये देखिए इतना बड़ा, ये गुलाब का, ये भी है ना बहुत बड़ा है, फूल आते हैं या नहीं आते पता नहीं, ऐसे कर दिया मैंने। और अब तेज़ आ रहा है पानी, तो बस चलते हैं जल्दी से जल्दी से। यहाँ चल रहा है काम मेरा, जो कल का काम रखा है। ऐसे मौसम में ना ये भी नहीं कर पाती हूँ मैं, तो ये थोड़ा सा कर दे रहे हैं। ये रखा है पूरा, यहाँ पर बनाऊंगी। ये लगा है ना, गैस में बनाना पड़ेगा मुझे, तो ये करके रख दे रहे हैं। और दस बज गए, सवा दस। कार्तिक का काम दिए। सब मुँह धो लिया? नहीं धोया ना? नहीं धोया? का मंजन अंजन नहीं हुआ कि नहीं?
उनकी तो यही आदत है ना सवेरे से उठे हैं।
कार्तिक मुँह धो लो जरा, तो बॉर्नवीटा पी लेना। चलो जल्दी उठो। और ये भी नहीं पिस पाए हैं, ये अभी इसलिए नहीं कर पाई क्योंकि दो तीन दिनों से ना उसके कारण ना गेहूं भी मुझे थोड़ी सी देखना पड़ेगा। अब लिए तो है तो साफ़ तो रहते ही हैं, लेकिन एक नज़र फिर भी देखने पड़ेंगे। और बस गेहूं है और ये दाल जो है ना वो पिसवाना है, और फटाफट से ये कर दे रहे हैं। और काम जो है ना मेरा मतलब खाना पीना सुबह बन चुका है, खाना पीना मैंने बना ली हूँ, दाल चावल और <clears throat> बड़ी वाली दाल बनाई है, तो दाल चावल बन गया है। अब मुझे बनाना है रोटी, तो रोटी तो नहीं बना रही हूँ, एक स्पेशल वाली पूड़ी बना रही हूँ, फर्स्ट टाइम मैं ट्राई कर रही हूँ। तो चलो बनाते हैं, मैंने कभी बनाई नहीं हूँ, तो आप लोगों से रेसिपी शेयर करती हूँ।
तो अभी मैं यहाँ पर आ गई हूँ किचन में और फटाफट से खाना बनाने की तैयारी करूँगी। सॉरी, खाना बन चुका है, नाश्ता बनाऊँगी। और यहाँ पर मैं अभी आप लोगों से कुछ जो बातें बता रही थी और मतलब अंदर वाले रूम का, तो पहले ना मुझे ये परेशानियाँ ना सिर्फ बारिश के टाइम पर ही थोड़ा सा है ना दिक्कत होती थी और बहुत झेलनी पड़ जाती थी। पर अभी ना एकदम पता नहीं क्यों इतना गर्मी का टाइम है, पूरा अप्रैल का महीना जो है ना गर्मी का रहता है और वो ऐसे ही चला गया। तो ऐसे ही मतलब ऐसा ही मौसम बना रहता था और बारिशें भी हुई हैं। अभी तो लगातार स्टार्ट हो गई है, पता नहीं कैसे क्या हो गया। तो ना उस टाइम पे ऐसा रहता था कि हम पूरी व्यवस्था के साथ रहते थे, हर चीज़ मतलब करके रखते थे। हर साल करना ही पड़ता है क्योंकि है ना, ऐसा नहीं है कि वो एक बार हम सेट कर लें तो वो हर बार रह जाए मतलब अच्छे से और हमेशा के लिए सेट हो जाए तो ऐसा होता नहीं था। तो ना सीट है, बस ये है कि हर साल कुछ ना कुछ दिक्कत हो ही जाती थी। तो इस वजह से ना इस बार अभी ध्यान नहीं दिए क्योंकि अभी तो गर्मी का टाइम था, इस वजह से ना कुछ ज़्यादा ऐसा था नहीं। तो बस वही मैं आप लोगों को दिखा रही थी, बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, इतनी दिक्कत हो जाती है बारिश के टाइम में, कैसे काटना पड़ता है दिन सही में। और काम के मामले में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, फिर मैं काम ही नहीं कर पाती हूँ क्योंकि जितने का कमाती नहीं हूँ ना, उससे ज़्यादा तो उसमें लागत जो है ना वो लग जाती है। कहीं फिर पेट्रोल, कहीं ये मतलब बहुत खर्चे निकलते हैं। अगर मैं गिन के बताऊँ ना तो बहुत ज़्यादा खर्चे रहते हैं। तो मैं एक मतलब ये बता रही हूँ आप लोगों से, इसलिए बता रही हूँ कि ये हर कोई है ना, जैसे सोचता है ना कि बहुत ज़्यादा मतलब इतना करती हूँ मैं, इतना सारे काम है तो ज़रूरी नहीं है कि मैं आ, मतलब हर चीज़ से बहुत वो हूँ खुश या ये खुश तो मैं हूँ, लेकिन ये है कि मतलब उस तरीके से हम कुछ ऐसा बचा नहीं पाते हैं या कुछ अच्छे से कर नहीं पा रहे ना तो बात ये हो जाती है। बाकी बहुत मेहनत वाले काम रहते हैं, काम तो इतने कर रहे हो ना, उसके बाद भी कोई हम लोगों की सेविंग ना कुछ कुछ भी नहीं है। लेकिन फिर भी ठीक है, भगवान की दया से हम अभी खुश हैं, खा पी रहे इतनी बहुत है, बाकी तो फिर भगवान की मर्ज़ी है, देखते हैं आगे क्या होता है। तो यहाँ देखिए, चलिए नाश्ता बनाते हैं। आज मैं नया सा नाश्ता बना रही थी, तो मैं नया सा इसलिए मैं बोल रही हूँ, मैं फ़र्स्ट टाइम इस तरीके की पूड़ी बना रही हूँ। तो ये मैंने चुकंदर की आ, मेरे पास काफ़ी सारे चुकंदर रखे थे और मैं आप लोगों को अक्सर बताती हूँ ना कि जब भी मैं चुकंदर लेकर आती हूँ मेरे घर में कोई नहीं खाता, पसंद ही नहीं करते, यहाँ तक कि मैं भी नहीं करती, पर पता नहीं क्यों आ, देख कर ही मन हो जाता है लेने का और सस्ते भी रहते हैं ये चुकंदर। लेकिन वैसे खाने चाहिए हमें, ये तो ज़रूरी होता है, लेकिन क्या करें, हर किसी को पसंद नहीं आता है। हमारे जो है ना मतलब आ, इसके लिए बहुत अच्छा रहता है। हाँ खून उनकी कमी के लिए। लेकिन कोई नहीं खाता तो फिर मैंने सोचा ये तो एकदम मुरझा टाइप के रहे थे, एकदम मतलब बिल्कुल एकदम वो हो जाते हैं ना सॉफ्ट, एकदम नरम हो जाते हैं, वैसे हो रहे थे। तो फिर मैंने सोचा इनको फेंकने से अच्छा, वेस्ट करने से अच्छा मैं ये ट्राई करके देखती हूँ। तो देखिए मैंने है ना चुकंदर को जो अच्छे से घिस लिया था, उसके बाद मैंने इसका जितना भी जूस था अच्छे से साफ़ कपड़े से निकाल लिया निचोड़ के। और जो वेस्ट निकला है ना, मतलब वेस्ट जो बोले तो चुकंदर का मतलब निकला है, तो वो है ना मैंने अलग नहीं किया है।
उसका भी मैं कुछ करने वाली हूँ। तो यहाँ पर देखिए फटाफट से मैंने जो पूड़ियाँ हैं ना वो बना ली हैं और हम नाश्ते में यही करेंगे और नाश्ता हम दोनों कार्तिक और मैं ये पूड़ी खाएँगे और इनका मैं टिफ़िन भी पैक कर दे रही हूँ। खाना बन चुका था, दाल चावल सिर्फ पूड़ियाँ रह गई थी। तो आज नाश्ता और जो लंच है ना वो सेम ही है, बस ये है कि नाश्ते में पूड़ी ले लेंगे, दोपहर के लंच में दाल चावल खा लेंगे। तो फटाफट से इनका जो टाइम हो गया था, ये मेरा काम भी करते जा रहे थे और काम करने के बाद थोड़ा सा काम मेरा रह गया था कल का, तो यही एक प्रॉब्लम हो जाती है जब मैं काम नहीं कर पाती हूँ ऐसे मौसम में और अंदर करने में ना बहुत दिक्कत होती है, थोड़े थोड़े से बनाने पड़ते हैं, तो ये ऐसा रहता है। और यहाँ पर ये इनका जाने का टाइम हो गया है, आज इन्होंने नाश्ता नहीं किया। कभी कभी होता है इनका मूड के हिसाब से काम करते हैं, कभी कर लेते हैं कभी नहीं करते हैं। मैं बोल भी रही थी दो ठो खा लो, लेकिन नहीं खाए ना, तो इसीलिए मैंने एक्स्ट्रा पूड़ी रख दी है। और ये दुकान जो है वो चले गए हैं, तब तक मैं यहाँ पर अपने लिए चाय भी मैंने चढ़ाई थी, क्योंकि मुझे तो पूड़ी और पराठे चाय में बहुत अच्छे लगते हैं। और आप लोग में से किस किस को अच्छे लगते हैं मुझे ज़रूर से बताना। मुझे ना चाय और पूड़ी अचार अचार से ज़्यादा चाय में अच्छे लगते हैं। तो मैंने अपने लिए चाय बनाई है, कार्तिक के लिए थोड़ा सा अचार रख लूँगी। हाँ, ये भी खाता रहा पहले, पता नहीं अभी एकदम से ना इसका भी जो खाने पीने का एकदम चेंज सा होता जा रहा है। पहले चाय में खा लेता था, पर अभी ना अचार में खाता है। तो बस यहाँ पर मैं ना इसके लिए अचार भी निकाल ले रही हूँ, जिसको जिसमें खाना होगा। तो मैं तो चाय में खा लूँगी और हम साथ में अभी नाश्ता करेंगे। लाइट मैंने बंद कर दी है किचन की, क्योंकि अभी बाकी के काम क्या है, झाड़ू बस लगाना रह गया है और किचन साफ़ करना। तो अभी नाश्ता करके फिर उसके बाद मैं घर का जो काम है ना वो करूँगी, जो बचे वाले काम है वो। और ये है कि मैंने ये जो पूड़ी है ना, चुकंदर वाली पूड़ी फ़र्स्ट टाइम ट्राई की ना, सच में बहुत अच्छी बनी थी। मैं कोई चीज़ जब नया ट्राई करती हूँ तो मैं आप लोगों से बताती ज़रूर हूँ, क्योंकि अभी तक आपने नहीं देखा होगा कि मैंने इस तरीके से पूड़ी बनाई है और अच्छी बनी थी। मतलब लग ही नहीं रहा था कि इसमें टेस्ट आ रहा था चुकंदर का, मतलब सेम पूड़ी जैसी ही लग रही थी, सिर्फ कलर ही आया था। तो अच्छी लग रही थी खाने में चाय के साथ। और बस हम लोग एंजॉय कर रहे दोनों जन।
और ये देखिए यहाँ पर ना सुबह का नाश्ता वगैरह करने के बाद मैंने काम वाम कर लिया था, फिर उसके बाद हम इसी काम में लग गए थे। तो बारह एक बजे बैठ गए थे। उसके बाद देखिए ये टाइम हो गया है, रात ही होने वाली है, हो ही गई है, मतलब सात, साढ़े सात बज चुके हैं। और ऐसा होता है मतलब है ना, अंदर बनाने में यही हालत ख़राब हो जाती है कि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। जितना जल्दी बाहर हो जाता है ना, उतना लेट अंदर हो जाता है, क्योंकि फिर यहाँ पर कम जगह रहती है तो सुखा सुखा कर रखने भी पड़ते हैं, बनाते भी जाने पड़ते हैं। और बाहर धूप में, हवा में ऐसा रहता है कि बनाते जाओ और यहाँ वहाँ डालते जाओ तो वहाँ जगह ज़्यादा रहती है, तो समस्या ये हो जाती है। और ख़राब भी नहीं होने चाहिए, क्योंकि बड़ी समस्या वाला काम रहता है पापड़ को बनाना, सुखाना और अच्छे से केयर करना, तब जाके ना कुछ मेहनत का फल मिल पाता है। अभी कार्तिक थोड़ी देर बैठा था तो फिर मैंने बोली बना कर दे दे, छोटी छोटी बना देता है ना तो थोड़ी जल्दी से हो जाता है, नहीं तो अकेले में तो और ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो देखिए अभी वो भी फटाफट से जो छोटी छोटी टिक्कियाँ है ना वो बना कर दे देगा। और फिर इसके बाद मैं रात के खाना की तैयारी करूँगी। और आज का जो वीडियो है ना, मैं इसी के साथ आज का वीडियो एंड करती हूँ। आई होप कि आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर न्यू आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।
और।
वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट करके ज़रूर से बताना। मैं मिलूँगी आप लोगों से अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।